दोस्तों नमस्ते, चैनल में आप सबका स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक हैं। मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब होने की वजह से मैं रीडिंग नहीं कर पा रहा हूँ और कुछ अपनी पर्सनल कारणों की वजह से भी मैं रीडिंग नहीं कर पा रहा हूँ। कोशिश ये करूँगा जी कि आज मल्टीपल कुंडली कुछ रीड कर दूँ। तीस जनवरी की जिनकी जिन माफ़ कीजिए, 30 December की जिनकी जिनकी रीडिंग थी, जिन्होंने सिलेक्शन प्रोसेस में डाला था फ्री रीडिंग में, उनमें से जिनकी सिलेक्शन हो गई है उनकी मैं रीडिंग करने की कोशिश करूँगा आज इसी वीडियो के अंदर। अगर आपकी भी कुंडली सिलेक्ट हो गई तो ठीक है, अगर नहीं हो पाई है तो आपको यही बोलूँगा जी कि अगर इंतज़ार करना चाहे तो कर लीजिए, बट शायद और वीडियो इस बार ना आ पाए। तो 15 जनवरी तक अगर आप अपने फिर से कुंडली फ्री रीडिंग में डलवाना चाहते हैं तो 15 जनवरी के सिलेक्शन प्रोसेस में डालने के लिए जो मुझे व्हाट्सएप पे रिपीट लिख के और फ्रेश स्क्रीनशॉट भेज दीजिए चैनल सब्सक्रिप्शन का, मैं 15 जनवरी के उसमें आपका डाल दूंगा, आपके सिलेक्शन प्रोसेस में कर दूंगा। इसके अलावा जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाना चाहते हैं उनको भी यही बोलूँगा जी कि आपको भी अगर फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवानी है अपनी तो यही बोलूँगा कि सिलेक्टेड कुंडली की फ्री रीडिंग चार्ट होती है, सबकी नहीं होती है, सिलेक्टेड कुंडली की होती है। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है तो आपकी रीडिंग होगी, आपके दो सवालों के जवाब दिए जाएंगे। आप 15 जनवरी से पहले पहले रिक्वेस्ट डाल दीजिए क्योंकि अगला राउंड 15 जनवरी का है। तो अभी जो दूसरी पहली कुंडली है उसके रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। मैं दूसरे वीडियोस भी बनाने की सोच रहा हूँ, बट थोड़ी तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ और कुछ काम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ चुके हैं, तो उस चक्कर में मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसके लिए सॉरी। बट मैं बहुत ही जल्द कोशिश करूँगा जी कि आप लोगों को केतु के रिगार्डिंग भी वीडियो बना के दूँ। अभी के लिए जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग का जो एक वीडियो बना रहा हूँ वो ये वीडियो है, इसमें देख लेते हैं। तो जो पहली वीडियो है वो पूजा कुमारी जी की है। पूजा जी आप ये रिपीट वीडियो, रिपीट कुंडली है, रिपीट रिक्वेस्ट करने पे ये कुंडली मैं यहाँ पे रीडिंग कर रहा हूँ, इन्होंने रिपीट कुंडली में डाला था। पूजा जी का सवाल है जी कि इनकी जॉब जा चुकी है, कोर्ट केस चल रहा है और कोर्ट केस चलने के कारण इनकी जॉब 2020 से इनके इनका कोर्ट केस चल रहा है और इनका डिसीजन नहीं हो पा रहा है। तो ये क्या करें, जॉब दूसरी ढूंढे या आ, क्या बोलते हैं इस जॉब के लिए वेट करें, क्या इसकी कोई फाइनल हियरिंग में कोई पॉजिटिविटी निकलेगी कि नहीं निकलेगी। पूजा जी देखिए ऐसा है, दशा आपकी शुक्र की चल रही है, शुक्र एक अच्छा प्लेनेट है, आपकी कुंडली में अच्छे घर लेके बैठा हुआ है। धन के भाव को देखा जाए तो चौथे घर और आयुष का मालिक हो के आपके घर में बैठा हुआ है, आपकी कुंडली का मालिक है ये, और बारहवें घर में बैठा हुआ है। बारहवें घर में बैठने के कारण यहाँ पे यहाँ पे ये डिस्प्यूट क्रिएट कर रहा है, क्योंकि अगर आप देखें तो सात सा, अपनी सातवीं दृष्टि से शुक्र डिस्प्यूट के घर को देख रहा है और शुक्र यहाँ पे कारक नहीं है, मित्र नहीं है आपके लगन के, और साथ में बुध के घर में बैठा हुआ है। बुध मित्र राशि में बैठा हुआ है, इस कारणवश यहाँ पे आपको उतना दिक्कत नहीं देना चाहिए। लेकिन यहाँ पे शुक्र बारहवें घर में बैठने के कारण व्यय का आपका कारण बन रहा है और वो लिटिगेशन या डिस्प्यूट और जॉब से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए बन रहा है।
अब बात ये आती है जी कि इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। देखिए ऐसा है, दो रीज़न है आपकी कुंडली में दिक्कत होने का। पहला ये रीज़न है कि शुक्र की महादशा चल रही है और दूसरा रीज़न ये है कि शुक्र की महादशा में अभी तो खैर राहु आ गया है, तो राहु थोड़ा बहुत हेल्थ को रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सक बच्चे रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है, रिलेशनशिप रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। राहु पांचवें घर में बैठा है, मून के साथ बैठा, जो कि अच्छा नहीं है, चंद्रमा के साथ बैठा हुआ है और साथ में चंद्रमा जो है लग्नेश है आपका, आप कैंसर लगन की हैं और लग्नेश होकर पंचम स्थान में बैठा है, जो कि अच्छा स्थान में बैठा है, लेकिन राहु के साथ बैठा है और डेबिलिटेटेड होकर बैठा हुआ है। यहाँ पे मून जो है डेबिलिटेटेड है, तो ये अच्छा स्थान नहीं है। पंचम स्थान अच्छा है लेकिन मून यहाँ बैठा हुआ डेबिलिटेटेड है, तो ये अच्छा स्थान नहीं है। डेबिलिटेटेड पंचम स्थान में बैठा हुआ है तो थोड़ा कम असर करेगा, लेकिन राहु की वजह से और इसका असर कुछ खास अच्छा नहीं रहेगा। आपको एक ही सलाह दूंगा जी कि शिव जी की पूजा करिए, भोलेनाथ की पूजा करिए और कोई भी सफ़ेद चीज़ डोनेट करते रहिए अपने जीवन काल में, और माँ दुर्गा और माँ काली की आराधना करिए, कोई भी गॉडेस की आराधना करिए और शिव जी की पूजा करते रहिए। डेली बेसिस में महातांडव स्तोत्र और महामृत्युंजय जा, का जाप करिए। साथ में मा, माता की जितनी भी माँ लक्ष्मी और माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी और दुर्गा माँ की पूजा करिए या माँ काली की पूजा करिए, क्योंकि यहाँ पे आपका जो प्रॉब्लम आ रहा है वो आ रहा है आपकी वय को लेके आ रहा है, आपके हेल्थ को लेके आ रहा है और आपके एक्सपेंसेस और डेप्थ को लेके आ रहा है। तो उस चीज़ को थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। उस कारणवश आपको इसके लिए रिगार्डिंग उपाय करने पड़ेंगे जो मैंने बताया है, उस उपाय को करिए। मून के लिए सूर्य की सॉरी भगवान भोलेनाथ की उपाय करना पड़ेगा आपको, और सोमवार को व्रत रखने का कोशिश करिए भोलेनाथ का, और कोशिश ये करिए जी कि शिव जी की जितनी आराधना हो सके, जितना दान दे सके शिव जी के मंदिर के बाहर, तो वो करने की कोशिश करिए। अगर आप ऐसा करती हैं तो आपका जो, आपके जो लगन में सूर्य बैठे हैं, चौथे स्थान मतलब फोर्थ नंबर जहाँ पे लिखा है कैंसर जो लगन है, कैंसर साइन है, उसमें सूर्य बैठे हैं, आपके लगन में सूर्य बैठे हैं, ये एक्टिवेट हो जाएंगे और वो एक्टिवेट होंगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको आ, पंचम स्थान में जो जहाँ पाँच नंबर लिखा है और जहाँ दूसरा स्थान है आपके लगन का, जहाँ मंगल बैठे उसको भी पॉजिटिव रिजल्ट देंगे। तो एक चीज़ तो ये है जी कि आप ये काम अगर मून का काम करेंगे, और अभी जो अंतर्दशा राहु की चल रही है, इस कारणवश आपको ये भी करना पड़ेगा जी कि आप कुछ भी काली चीज़ का डोनेट करिए या सरसों के तेल का डोनेट करिए और साइमल्टेनियसली डॉग फीड करिए। अगर कुत्तों को खाना खिलाती हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कब ये रिजॉल्वेशन होगा, ये रिजॉल्व अभी होने के चांसेस कम दिखते हैं, लेकिन राहु काल में कोई कुछ नहीं कह सकता। कभी-कभी राहुल का, राहु की दृष्टि के कारण काफ़ी चीज़ें बदल जाती हैं। अगर मैं कैलकुलेट करूँ, राहु पंचम में बैठा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, लगन को दृष्टि दे रहा है। अगर आप खुद ही मेहनत करें, आपका खुद के मन को अगर आप कंट्रोल में कर लें, तो यहाँ कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट देगा।
क्योंकि यहाँ पे राहु ने लगन को पकड़ लिया है, दृष्टि से भी पकड़ लिया है और मून को अपने साथ बैठा के भी पकड़ लिया है। तो आपके लगन डेबिलिटेटेड होने के कारण यहाँ पे आप ही परेशान हैं और आप अपने डिसीजन ले नहीं पा रही हैं, अपना मन ख़राब करके बैठे हुए हैं और इस कारणवश अपना डिसीजन नहीं ले पा रही हैं। बहरहाल अगर आप जॉब के रिगार्डिंग और चीज़ पूछना चाहती हैं तो मैं यही बोलूँगा जी कि आप अगर अपने बर्थ प्लेस से थोड़ा दूर जाके जॉब करें और अगर कोई जॉब में डिस्प्यूट चल रहा है लेकिन अपना काम चलाते रहें किसी और जॉब से तो बेहतर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर चांसेस ये है जी कि आप अपने मन को भारी करके बैठी हुई हैं और इस कारणवश ही आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही है। अपने मन को हल्का करिए, इन सब चीज़ों से दूर रहिए। अगर आपके डिस्प्यूट चल रहा है तो कोई बात नहीं, उस डिस्प्यूट को साइमल्टेनियसली चलने दीजिए, लेकिन जीवन को साथ में चलाते रहिए। उसमें ज़्यादा रुकावटें खुद से क्रिएट मत करिए। जो रुकावटें बाहर से आती हैं उसकी वो बात ठीक है, लेकिन जो रुकावटें खुद से आप क्रिएट कर रही हैं उसी वजह से आपकी दिक्कत हो रही है। आपका मन जो क्रिएट करा है, आप जो ज़्यादा परेशान हो रही हैं उस कारणवश। बहरहाल ये था आपकी रीडिंग। अभी का समय उतना शुक्र वैसे अच्छा है आपके लिए, आय बना बनाए रखेगा, लेकिन वाई भी बनाए रखेगा, वाई के स्थान में बैठा है। बर्थ प्लेस से दूर रहेंगी तो अच्छा रहेगा। बाकी ये रहा, ये रही आपकी बात। दूसरा जो कुंडली है उसके रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। बात कर लेते हैं विकास जी की। विकास जी ये भी, विकास जी की भी ये कुंडली जो है वो रिपीट कुंडली है। विकास जी आपकी रिपीट कुंडली आ रही है, ये आपने रिपीटेड रिक्वेस्ट डाली थी तो ये भी रिक्वेस्ट रिपीटेड कुंडली की जो रिक्वेस्ट है उसकी वजह से आपकी रीडिंग कर रहा हूँ। विकास जी आपका लगन लिब्रा है, तुला लगन है आपका, और आपकी महादशा जो चल रही है वो गुरु की चल रही है, जुपिटर की चल रही है। जुपिटर आपके इलेवेंथ हाउस में बैठा है जो कि अच्छा घर में बैठा हुआ है, लेकिन जुपिटर यहाँ पे जो प्रॉब्लम देता है वो लगन के साथ देता है, क्योंकि शुक्र के साथ जुपिटर की बनती नहीं है। दोनों गुरु हैं, एक राक्षस का है जो आपके लगन का है और दूसरा गुरु देवगुरु है, जुपिटर है। हालांकि यहाँ पे ऐसा नहीं बोलूँगा जी कि बहुत ही ख़राब है ये, लेकिन रिलेशनशिप खास अच्छी होती नहीं है और ख़ासकर जुपिटर इसी लगन में जुपिटर को अच्छे घर दिए नहीं गए हैं। तीसरे घर का मालिक है और बारहवें घर का, छठे घर का मालिक है, तो तीसरे घर और छठे घर का मालिक वो आयुष के घर में बैठा हुआ है। यहाँ देखा जाए तो जुपिटर की दृष्टि जो पड़ रही है नौवीं दृष्टि शादी के घर पे पड़ रही है, बिजनेस के घर पे पड़ रही है। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे मेरे को जितना दिखाई देता है कि अगर आप बिजनेस करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर समय रहेगा। आप सोच समझ के बिजनेस करें तो अच्छा रहेगा, लेकिन यहाँ पे जो बिजनेस का समय है वो निकलता चला जा रहा है, क्योंकि केतु का समय जो है वो चल रहा है अभी। केतु आपके पंचम स्थान में बैठा हुआ है। अगर आप कोशिश करें तो teaching related business, education related या सर्विस रिलेटेड बिजनेस करें तो अच्छा रहेगा। सर्विस रिलेटेड बिजनेस ऐसे जैसे मेडिकल में है आप, या अगर सोशल सर्विसेज में है, या आप किसी सर्विस में काम करते हैं, लोगों की, लोगों को हेल्प करने में कोई सर्विस में आप काम करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि अगर आप देखें तो यहाँ पे मून भी आठवें घर में बैठा हुआ, हालांकि मून को दृष्टि नहीं, मून को इफेक्ट नहीं पड़ता छः आठ बारह का, लेकिन मून यहाँ पे आठवें घर में बैठे हुए हैं और उच्च के होके बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको सडन सर्विस सर्विस से रिलेटेड काम बनाने की कोशिश करें। दूसरा आपको मैं ये भी बोलूँगा जी कि आपके शनिदेव जो हैं वो एजुकेशन और सुख का मालिक होके।
ग्यारहवें घर, बारहवें घर में बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं ये जरूर डिनोट कर रहा है मून, शुक्र और शनि। शनि शुक्र भी आपके लग्नेश हो गए, छठे घर में उच्च के बैठ, छठे घर में बैठे लेकिन उच्च के बैठे, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपका लग्नेश ऊंच का तो बैठा है लेकिन छठे घर में बैठा है, तो छठे घर में शुक्र अच्छा रिजल्ट नहीं देते हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी लाइबिलिटी और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को बढ़ा रहा है, आपके डिस्प्यूट्स को बढ़ा रहा है लग्नेश यहाँ पे। हालांकि लग्नेश की अब महादशा चलने वाली है। आपको भी मैं यही बोलूँगा कि गॉडेस दुर्गा, गॉडेस काली की पूजा करिए, साथ में महालक्ष्मी की पूजा करिए। शादी का आपने पूछा था तो शादी के रिगार्डिंग ये बोलूँगा जी अगला समय अच्छा आ रहा है क्योंकि गुरु की दृष्टि है। शुक्र गुरु की दृष्टि में अगर शुक्र की अंतर्दशा लगेगी तो हो सकता है आपकी शादी अगले जून के बाद होने के चांसेस हों, या आप शादी करने के इंटरेस्टेड हों, या आपके लाइफ में कोई कंपेनियनशिप आ जाए। शादी हो ना हो पक्का नहीं है क्योंकि छठे घर में शुक्र बैठे हुए हैं, उच्च के बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं डिस्प्यूट क्रिएट करते हैं, औरत से भी रिलेटेड कोई डिस्प्यूट क्रिएट हो सकता है, इसके बारे में सावधानी रखिएगा अपने बारे में। साथ में ये बोलूँगा जी कि अगर आप अपने बर्थ प्लेस से दूर कहीं काम करने की सोच रहे हैं तो बेहतर रहेगा, आपको बेहतर अपॉर्चुनिटी मिलेगी, बेहतर काम मिलेगा। अगर कोई आप मेडिकल मेडिकल लाइन में या सर्विस सेक्टर से रिलेटेड है, या आप कोई एक्टिंग वगैरह रिलेटेड है, या आप कोई वाटर रिलेटेड बिजनेस करते हैं, या आप कोई इन डेप्थ स्टडी करते हैं, हालांकि ज़्यादातर यहाँ पे मेडिसिन लाइन ही मुझे दिखाई दे रहा है, तो अगर आप वैसा काम करते हैं या इंजीनियरिंग काम करते हैं, ऐसा काम जो डेप्थ से रिलेटेड हो, मतलब डेप्थ मतलब एजुकेशन में ऐसा काम जो डीप नॉलेज को रिप्रेजेंट कर रहा हो और बर्थ प्लेस से दूर आप जा रहे हो, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आप कंस्ट्रक्शन में भी रह सकते हैं, यहाँ पे हो सकता है जी कि आप इंजीनियरिंग या बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में आपका काम हो, तो ऐसे भी काम कर सकते हैं। बर्थ प्लेस से दूर करें तो बेहतर रहेगा। शादी का मैंने बोल दिया। जॉबलेसनेस आपकी ख़त्म होने के चांसेस हैं जब केतु का, हालांकि अभी भी अगर आप परमानेंट जॉब ना ढूंढ के ऐसे काम करें जो एजुकेशन रिलेटेड हो या सर्विस रिलेटेड हो तो आपको मिलेगा। शुक्र के टाइम पे थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, लेकिन उच्च का शुक्र है तो कहीं ना कहीं डिस्प्यूट रिजोल्व लग्नेश होकर अगर आप लगन का, अगर आप माँ दुर्गा या माँ माँ दुर्गा की आराधना करते हो, माँ लक्ष्मी की आराधना करते हो तो लगन आपका मजबूत होगा और साइमल्टेनियसली आपको अच्छा फल मिलेगा। गुरु की गुरु की जो महादशा चले उस कारणवश मैं ये बोलूँगा कि सूर्य के घर में सूर्य की दृष्टि पड़े, ये अच्छा है, और मरकरी की दृष्टि पड़ रही है और राहु ग्यारहवें घर में अच्छा पैसा दिला सकता है। यहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं है, पैसे की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। तो कोशिश यही करिएगा कि गुरु के लिए भी कोई उपाय करिए, कोई पीले चीज़ खाने की, पीले चीज़ थर्सडे को डोनेट या पीले चीज़ को थर्सडे को थोड़ा सा वेज खाने की कोशिश करिए। और थर्सडे को अगर आप हो सके तो थर्सडे के दिन आप कोई येलो चीज़ डोनेट करिए और आधे दिन को उपवास रखें तो अच्छा रहेगा। और कोशिश ये करिए कि कोई भी पेमेंट हो तो थर्सडे को आए तो आपके लिए बेहतर रहेगा। माँ लक्ष्मी की भी आप पूजा करिए माँ दुर्गा के साथ तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ये आपके लिए बेहतर समय का आपको फ़ायदेमंद देने का। और भगवान विष्णु की पूजा करिए, वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। भगवान विष्णु का जो भी आप पूजा कर सकते हैं तो करिए, मंदिर में जाइए और पूजा करिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। इन सब चीज़ों से अगर आप करेंगे तो अच्छा रहेगा। अभी के लिए ये बोलूँगा थोड़ा सा अपने हेल्थ के रिगार्डिंग भी ध्यान रखिएगा। केतु के अंदर दशा जून में ख़त्म हो रही है, गुरु के अंदर में, हालांकि गुरु की महादशा आपके लिए थोड़ा शारीरिक कष्ट और डिस्प्यूट ज़रूर ला रही है और ये लंबा रहेगा, बत्तीस तक रहेगा, तो गुरु की महादशा में थोड़ा सा आपको संभल के चलना पड़ेगा। तो हेल्थ को भी रख के थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि हेल्थ यहाँ पे दिक्कत देने की कोशिश कर सकता है और मान सम्मान में थोड़ा हानि के चांसेस हैं। शादी होने के चांसेस ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन मान सम्मान में भी हानि हानि होने के चांसेस हो सकते हैं, तो थोड़ा संभल के चलेगा। हालांकि नौवीं दृष्टि गुरु की लगन में सॉरी शादी के घर में और बिजनेस के घर में पड़ रही है, तो ये फ़ायदेमंद है, लेकिन गुरु यहाँ पे कारक नहीं है। मैं यही बोलूँगा आपको जी कि अगर आप हो सकते तो अपनी पर्सनल कोई बिजनेस करने का सोचे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपके लगन में यही डिफाइन कर रहा है जी कि पर्सनल बिजनेस में ज़्यादा बेहतर असर रहेगा, ठीक है। और अगर आप जॉब या कुछ भी कर रहे हैं तो बर्थ प्लेस से दूर करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। होप करता हूँ आपको मैंने सवालों के जवाब दिए हैं। Thank you. अब जो आखिरी कुंडली है वो जो रीड कर रहा हूँ इस बार वो है पार्थ के। पार्थ ने ये पूछा जी कि सर सिविल सर्विस और मैरिज का क्या हाल है। तो सिविल सर्विस और मैरिज को रिगार्डिंग तो यही बोल देता हूँ पार्थ कि मैरिज का ओनर सातवें घर का ओनर सूर्य अष्टम होकर बैठा हुआ है, तो सडन गेन और सडन लॉस के घर में बैठा हुआ है, तो यहाँ पे मैरिज उतना अच्छा नहीं दिखा रहा और शनि की दृष्टि पड़ रही है, तो शादी के लिए सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा, क्योंकि शादी यहाँ पे अच्छा सिनेरियो नहीं दिख रहा है। आपका कुंभ लगन है और कुंभ लगन में शनि पहले ही घर में बैठा हुआ है। पहले घर का शनि उतना आपके लगन के हिसाब से तो बहुत बेहतरीन असर देगा, आपको सरकारी नौकरी का जो आप सोच रहे हैं वो ज़रूर आपको प्राप्ति की कोशिश करवाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपको अकेलापन और आपको रिलेशनशिप से दूर करने की कोशिश करेगा, तो उस चीज़ को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। आप अपने आप को संभाल के चलेंगे, ज़्यादा उम्मीद नहीं रखेंगे तो सुखी रहेंगे। ज़्यादा उम्मीद करने वालों को ज़्यादा दिक्कत होती है। जब इंसान उम्मीद चीज़ें छोड़ते थे तो अपने आप ही जो चीज़ें नहीं भी मिलनी होती वो मिल जाती है। तो उम्मीद यही करूँगा जी कि आपको मेरी बात समझ में आ रही हो। पार्थ, लगन आपका एक्वेरियस है, कल्याण अच्छा लगन है, सर्विस सेक्टर का लगन है, कल्याण करने वाला लगन है। साइमल्टेनियसली यही बोलूँगा जी कि केतु की अंतर्दशा चल रही है तो आपको जीवन में अभी बहुत कुछ सीखने सीख, सिखाएगा ये केतु। और केतु की जो दृष्टि पड़ रही है वो आपका देखा जाए तो एक दो तीन चार पाँच घर के वर्किंग घर पे और पार्टनरशिप घर पे पड़ी है, तो शादी का अभी तो सोचिएगा नहीं। दूसरा, आपके केतु के अंदर भी गुरु की अंतर्दशा चल रही है जो कि तीस ग्यारह दो हज़ार नौ पच्चीस तक चलेगी, जो कि अच्छी बात है। गुरु आपके भाग्य स्थान में बैठा हुआ है और राहु और शुक्र आपके भाग्य स्थान में बैठे हुए हैं, ये अच्छी बात है। हालांकि शुक्र के घर में गुरु के बैठना उतना अच्छा नहीं होता, क्योंकि गुरु यहाँ पे कंफर्टेबल नहीं होते, लेकिन गुरु यहाँ पे भाग्य स्थान में बैठे हुए हैं और शुक्र के घर में बैठे हुए हैं, तो मैं इसको कंफर्टेबल जोन मानूंगा, अच्छा मानूंगा। लेकिन ये जो अच्छा है वो इस लगन में ये माना जाए कि शुक्र आपका बहुत पावरफुल है, तो शुक्र भाग्येश होकर यहाँ भाग्य स्थान में बैठा है, तो शुक्र की जब भी अंतर्दशा महादशा चलेगी तब अच्छा रहेगा। तो शुक्र की जो महादशा है वो 2026 से 2046 पे चलेगी। तो पार्थ आपकी ज़िंदगी में गोल्डन टाइम पीरियड जो शुरू होगा वो 2026 के बाद शुरू होगा, अभी नहीं होगा। अगर आप अगर भाग्य अपने कर्म को और अपने अपना सोचते हैं जी कि मेरे को कुछ ग्रोथ मिल जाए, कुछ बेटर मिले, सब कुछ होए मेरा अच्छा, तो वो हो सकता है जी कि 2026 के बाद आपको मिले। अभी केतु आपको कुछ सिखा रहा है, उस चीज़ को सीख लीजिए। आपकी कुंडली में जो बुध है वो भी उच्च के होके बैठे हुए छठे घर में बैठे तो सडन या सडन लॉसेस के चांसेस बनाते हैं, सूर्य के साथ बैठे हो तो ये अच्छा है, उतना बुरा नहीं है। नीच भंग नेगेटिव घरों में अगर नेगेटिव प्लानट जाके बैठ जाए, उस घर का ही मालिक बैठ जाए तो अच्छा रहता है। कोशिश ये करिएगा जी अभी भी आप कोशिश करते रहिए, कोशिश करने वाले की हार नहीं होती है। अभी भी जो केतु है वो अच्छा बैठा हुआ है, मंगल के घर में बैठा, मंगल आपका कर्मेश का मालिक मतलब टेंथ हाउस का मालिक होके सेकंड हाउस में बैठा है, तो कम्युनिकेशन के घर में मंगल बैठा हुआ है। आई थिंक मंगल ही बैठा, नहीं मंगल आपके, सॉरी माफ़ कीजिएगा, सेकंड हाउस में नहीं बैठा हुआ है, मंगल आपके फिफ्थ हाउस में बैठा हुआ है। एक बार चेक कर लेता हूँ फिर बताता हूँ। माफ़ कीजिएगा पार्थ, आपका जो मंगल है वो पंचम घर में बैठा है, जो कि अच्छा है। बुध के घर में मंगल बैठा हुआ है, हालांकि बुध के साथ मंगल की उतनी बनती नहीं है, लेकिन बुध एक मंगल इस घर में भी आपके लिए पॉजिटिव है। पंचम घर में अगर कारक कर्मेश का मालिक कर्मेश और क्या बोलते हैं आपका वर्किंग मतलब हार्ड वर्क का मालिक पांचवें घर में बैठा है, तो आपकी एजुकेशन, आप अपने एजुकेशन पे हार्ड वर्क करेंगे, आप अपने एजुकेशन के हार्ड वर्क से आप आगे बढ़ेंगे। केतु यहाँ पे कहीं ना कहीं मेहनत दिखा रहा है, तो आप मेहनत करते रहिए। इस दो से तीन साल के अंदर आप जो मेहनत करेंगे, आप जो एक्सपीरियंस लेंगे, उससे आपको अच्छा ग्रोथ मिलेगा फॉर श्योर। कोशिश करते रहिए, हार मत मानिए। यहाँ पे ऐसा स्ट्रॉन्ग कुंडली, क्योंकि शनि मजबूत है, बुध मजबूत है, शुक्र बहुत मजबूत है, तो यहाँ पे शुक्र और गुरु भी अच्छे स्थान में बैठे हैं और राहु नवम स्थान में बैठा हुआ है, तो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन में राहु ऐसा ऐसे ऐसे चीज़ें दिखा देता है जी कि इंसान आ, ऐसा बोलते हैं ना जी कि जिसको जिसको थोड़ा ज्ञान हो लेकिन उसको देख के लोगों को ऐसा लगे कि उसे बहुत ज्ञान है, तो थोड़ा सा राहु ऐसा इफेक्ट करता है। बट इसके साथ में गुरु और शुक्र के बैठने के कारण यहाँ पे थोड़े नेगेटिविटी ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन भाग्य स्थान में ये तीन प्लान बैठने ये पॉजिटिव है। आप कोशिश करते रहिए, आपको नौकरी में ग्रोथ ज़रूर अच्छा मिलेगा। अगर अच्छे टाइम का बात करें तो छब्बीस से छियालीस का टाइम अच्छा रहेगा। उस टाइम पे अगर आपको आप सोचें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, लेकिन अभी भी कोशिश करिए, अभी बुरा टाइम नहीं है। मेहनत करने से आपको ज़रूर सबक मिलेगा, आपको एक्सपीरियंस मिलेगा और क्या पता आपको नौकरी मिले, क्योंकि गुरु की अंतर्दशा दो हज़ार पच्चीस तक चलेगी, उस टाइम पे आपको अच्छा फल मिलने के चांसेस है। और उसके बाद भी गुरु के बाद शनि की अंतर्दशा लगेगी, वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। उम्मीद करता हूँ आपको भी सवालों का जवाब मिल गया है पार्ट। धन्यवाद।